नमस्कार, आप देख रहे हैं NewzWorld India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। शुरुआत करेंगे फटाफट खबरों की। गाजीपुर के शेरपुर गांव के निवासी संजय राय शेरपुरिया ने जनपद के युवाओं को रोजगार का अवसर उपलब्ध कराने का बीड़ा उठाया है और युवाओं के लिए हर हाथ में काम, हर जेब में दाम का सपना लेकर जनपद में कार्य शुरू किया। पीलीभीत जिले में भाजपा प्रदेश उपाध्यक्ष ब्रज बहादुर उपाध्याय ने भाजपा कार्यालय पहुंचकर सरकार द्वारा पेश किए गए बजट को लेकर सरकार की उपलब्धियां गिनवाई। साथ ही सरकार द्वारा पीलीभीत जैसे पिछड़े जिले में मेडिकल कॉलेज और Uttarpradesh परिवहन विभाग से पीलीभीत रोडवेज के जर्जर इलाके को जल्द सुधारने की बात कही। रामपुर में हिंदू पर्सनल लॉ बोर्ड देश के युवाओं को रोजगार के लिए प्रेरित कर रहा है। साथ ही जल्द बेरोजगार युवक युवतियों को रोजगार दिलाने के लिए जागरूकता अभियान भी चलाएगा। यही नहीं, हिंदू पर्सनल लॉ बोर्ड ने अपना ऐप भी लॉन्च किया, जिसको इंडिया के अलावा कई देशों में एक लाख से ज्यादा लोगों ने इंस्टॉल किया। डॉक्टरों को भगवान का रूप कहा जाता है। ऐसे में बलरामपुर में भगवान के रूप में डॉक्टर लगभग 600 मरीजों, जिनमें बूढ़े और बुजुर्ग शामिल हैं, उनकी आंखों की रोशनी देने का काम किया गया, जिसके बाद बुजुर्गों के चेहरे पर खुशियों की झलक देखने को मिली। ललितपुर में तेज रफ्तार सफारी कार पेड़ से टकरा गई। भीषण सड़क हादसे में तीन लोगों की मौके पर ही मौत हो गई। चालक सहित दो गल्ला व्यापारियों की मौके पर दर्दनाक मौत होने से पूरे इलाके में गमगीन माहौल है। मडावरा तहसील अंतर्गत ग्राम साढ़ूमल के पास की घटना। इटावा में मानिकपुर मोड़ के पास बेकाबू टैंकर की चपेट में आने से पेट्रोल पंप पर डीजल लेने आए मोटरसाइकिल सवार एक युवक की मौत के बाद लोगों ने जमकर हंगामा किया और उन्होंने रिलायंस के पेट्रोल पर जबरदस्त पथराव भी कर दिया। Uttarpradesh की राज्यपाल आनंदीबेन पटेल आज प्रतापगढ़ पहुंची, जहां उन्होंने बेल्हा देवी मंदिर में दर्शन पूजन किए। साथ ही सई कॉम्प्लेक्स में स्व सहायता समूह की महिलाओं द्वारा एनजीओ के पालन पोषण किए जा रहे अनाथ बच्चों और किसानों के साथ बातचीत की। संभल में बोलेरो पिकअप और वैन गाड़ी में आमने सामने की जबरदस्त भिड़ंत हो गई। इसमें नौ लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। घायलों का अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती कराया गया। यह हादसा मेरठ बदायूं नेशनल मार्ग पर हुआ। सिंगरौली पुलिस अधीक्षक बीरेंद्र सिंह द्वारा अवैध कारोबारियों अपराधियों की धरपकड़ हेतु चलाए जा रहे अभियान के तहत मुखबिर की सूचना पर थाना प्रभारी संतोष तिवारी के नेतृत्व में पुलिस टीम ने अलग अलग स्थानों पर रेड कार्रवाई की, जहां अवैध शराब के साथ एक आरोपी को गिरफ्तार किया गया है। ललितपुर में पंद्रह दिन पहले हिस्ट्री शीटर कंचू राजा की पत्थरों से सिर कुचलकर उसके ही भाई और भतीजे ने हत्या की थी। अपर पुलिस अधीक्षक ने घटना का खुलासा करते हुए बताया कि कंचू राजा का अपने भाइयों से जमीन जायदाद को लेकर विवाद चल रहा था। इसके चलते भाई और भतीजे ने खुद ही के भाई की हत्या कर दी। कांग्रेस महासचिव प्रियंका बिजनौर पहुंचे, जहां जनता ने नारे लगाकर उनका जोरदार स्वागत किया। वहीं कांग्रेस कार्यकर्ताओं में भी खुशी की लहर देखने को मिली। दरअसल प्रियंका चांदपुर के रामलीला मैदान में किसान सम्मेलन में पहुंची थी।
कौशांबी में किशोरी का अपहरण कर पेट्रोल पंप में कैद कर गैंगरेप की घटना से हड़कंप मच गया। सूचना मिलते ही पुलिस छानबीन में जुटी तो किशोरी का पता चला, जिसके बाद पुलिस उसे अपने साथ थाने ले आई। वहीं एक आरोपी को भी पुलिस ने पकड़ लिया है। गुस्साए ग्रामीणों और पुलिस में भी झड़प देखने को मिली। बुलंदशहर में बजट का बखान करने पहुंचे योगी सरकार के परिवहन मंत्री अशोक कटारिया मीडिया के सवालों पर भड़क गए। देश में बढ़ रही किसान आत्महत्या, कोरोना वैक्सीन पर गोलमोल जवाब देते नजर आए। फर्रुखाबाद में प्राइवेट अस्पताल के डॉक्टर की खुलेआम गुंडई देखने को मिली, जहां अस्पताल के कर्मचारियों ने तीमारदारों के साथ जमकर मारपीट की, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। वहीं चौकी इंचार्ज पर भी आरोप लगा है कि हॉस्पिटल के कर्मचारियों के खिलाफ उसने कोई कार्रवाई नहीं की। शहर कोतवाली क्षेत्र के आवास विकास the care अस्पताल का ये मामला। बदायूं जनपद में बर्ड फ्लू के तीन केस सामने आए। बिल्स कस्बे में मीट की दुकान और दातागंज तहसील में दो प्रवासी पक्षियों में बर्ड फ्लू की पुष्टि हुई। पुष्टि के बाद प्रशासन में हड़कंप मच गया, जिसके बाद एक किलोमीटर के दायरे में किसी भी तरह की मीट बिक्री पर रोक लगा दी गई। औरैया पुलिस पर बीजेपी नेता की पिटाई का आरोप लगा है। बताया जा रहा है कि वाहन चेकिंग के दौरान सिपाही ने बीजेपी मंडल उपाध्यक्ष धीरज कुमार को थप्पड़ जड़ दिया। पीड़ित ने थाने में तहरीर देकर न्याय की गुहार लगाई। इटावा में सैफई मेडिकल यूनिवर्सिटी के कुलपति डॉक्टर राजकुमार की फेसबुक आईडी हैक हो गई है। हैकर ने कुलपति के परिचितों से पैसे मांगे, जिसके बाद जानकारी होते ही पीड़ित कुलपति ने हैकर के खिलाफ कार्रवाई की मांग को लेकर एसएसपी आकाश तोमर से शिकायत की। इटावा में वारंटी को पकड़ने गई पुलिस टीम पर ग्रामीणों ने पथराव कर दिया। पथराव की घटना में पुलिस की गाड़ियां टूट गईं और दो पुलिसकर्मी घायल हो गए। पुलिस ने मौके से भागकर अपनी जान बचाई। पथराव की सूचना मिलने पर पुलिस के बड़े अधिकारी कई थानों के पुलिस बल के साथ मौके पर पहुंचे, लेकिन तब तक पथराव करने वाले वारंटी समेत मौके से फरार हो चुके थे। और यूपी फटाफट में फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए NewzWorld India.